एवरीवन, मैं हूं Archana, आप सबका स्वागत है parad kitchen में।
आज मैं बनाने जा रही हूँ milk cake. इसके लिए मैंने एक लीटर दूध लिया है और गैस पे चढ़ा लिया है बॉईल करने के लिए। इसे जब तक बॉईल करना है जब तक ये हाफ़ हो जाए। हाफ़ हो जाने के बाद गैस को हमें ऑफ़ कर लेना है। साथ में मैंने लिया है घी से बचे हुए मावे, यानी घी निकल जाने के बाद जो रेस्ट में बचता है वो मावा रहता है। इस तरह से इसे गर्म कर लेंगे और प्रेस करके बारीक कर लेंगे। अब इसमें मिला लेते हैं दूध जो हमने हाफ़ बॉईल कर लिया था, यानी सुखा लिया था, हाफ़ कर लिया था, और इसे लगातार चलाते रहेंगे। जब ये थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा इसी टाइम पे हम इसमें डाल लेंगे एक कप चीनी और फिर से इसे चलाते रहना है लगातार। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट कर लिया है ताकि मैंने किस तरह से milk cake तैयार किया है या आप कुछ मिस ना करें। तो इस तरह से मैं लगातार चलाते रह रही हूँ। लगातार चलाना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि अगर आप इसे छोड़ देंगे तो ये नीचे पैन में चिपक जाएगा और जल जाएगा, तो सारा का सारा milk cake ख़राब हो जाएगा। तो देखिए मैं इसे लगातार चलाती जा रही हूँ और किनारे जमे हुए खोए को भी समेट के इसमें डाल रही हूँ ताकि ये जल्दी से जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। अब इसमें बुलबुले आने लगे हैं, इसका मतलब है ये गाढ़ा होने के स्टेज पे आ रहा है। इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे। अब इसे चेक करना है कि ये जमने के स्टेज पे आया है कि नहीं। तो सबसे पहले गैस को कर लेंगे कम और एक प्लेट में इसे तीन चार बूंद निकाल कर स्पून के हेल्प से, क्योंकि अभी ये बहुत गर्म है तो थोड़ा जैसे जैसे ये ठंडा होते जाएगा वैसे वैसे ये जमने लगेगा। देखिए सिमटने लगा है, इसका मतलब ये जमने के स्टेज पे आ चुका है। इसे हाथ पे लेके चेक कर लेते हैं, ये पूरी तरह से सेट होने के लायक हो चुका है। इसी स्टेज पे इसे में हम डाल लेंगे इलायची पाउडर। चार से पाँच इलायची का पाउडर लिया है मैंने। इसे मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा सा चलाने के बाद गैस को कर लेंगे ऑफ। अब ये देखिए पूरी तरह से रेडी है। गैस को ऑफ कर लिया है। अब मैं एक प्लेट में थोड़ा सा घी ले रही हूँ और इस तरह से स्प्रेड कर रही हूँ। घी लगाना इसलिए भी ज़रूरी है ताकि आप इस पे milk cake जब सेट करेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। इसमें अब डाल लेते हैं milk cake का जो पेस्ट तैयार हुआ है वो, और इस तरह से थपथपाते हुए हम इसे स्प्रेड कर लेंगे।
इससे ये बराबर हो जाएगा। और ठंडा होने के बाद इस तरह से समेट लेंगे, क्योंकि मैंने प्लेट में डाला है और प्लेट में डालने के बाद किनारे के पोर्शन जो है वो पतला हो जाता है, तो इस तरह से समेट लेंगे। अगर ये ट्रे में रहता तो स्क्वायर शेप रहता, तो थोड़ा ठंडा होने के बाद आप इसे स्क्वायर शेप में भी बदल सकते हैं इस तरह से प्रेस करके किनारे किनारे का। देखिए स्क्वायर शेप में आने लगा है ये। अब इसी टाइम पे हम इसमें डाल लेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट। ये पूरी तरह से ठंडा नहीं है, अभी ये हाफ ही ठंडा हुआ है, तो इसी टाइम पे ड्राई फ्रूट डालकर इस तरह से थपथपा लेंगे ताकि ये इसमें ड्राई फ्रूट अच्छे से चिपक जाए। और कट भी कर लेंगे। पूरी तरह से ठंडा होने के बाद ये अच्छे से कट नहीं होगा, तो जब आधा ठंडा ही होता है उसी टाइम पे आप इसे कट कर लेंगे और पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अगर आपको जल्दी से जल्दी ठंडा करना है तो इसे फ्रिज में पाँच से दस मिनट के लिए रहने देंगे। ये बहुत अच्छे से जल्दी से सेट भी हो जाएगा, खाने के लिए रेडी हो जाएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो अब हमारा मिल्क केक पूरी तरह से रेडी हो चुका है खाने और खिलाने के लिए। देखिए इसे निकाल लेती हूँ, बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। तो आज के बाद से आप बचे हुए मावे को फेंकिएगा नहीं, इस तरह से मिल्क केक बनाकर खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय।